सोशल मीडिया पर ips raj krishna का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने एक कहावत का जिक्र किया है। वो कहते हैं, ओल्ड राजेंद्र नगर में एक कहावत है, ऐसा कोई सगा नहीं जिसे यूपीएससी कोचिंग ने ठगा नहीं। बिहार के राजकृष्णा ने दिल्ली में रहकर सिविल सर्विस की तैयारी की, फिर 2021 में चौथे अटैम्प्ट में यूपीएससी परीक्षा क्रैक कर एक रैंक हासिल की। हाल ही में एक वीडियो में उन्होंने अपने एक्सपीरियंस को शेयर किया। सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी के लिए बहुत सारे एस्पिरेंट कोचिंग ज्वाइन करते हैं। सबका अपना अपना अनुभव होता है, लेकिन कोचिंग के साथ सेल्फ स्टडी का अपना अलग ही महत्व है। इसी को लेकर ips raj krishna ने कहा कि ऐसा कोई सगा नहीं जिसे यूपीएससी कोचिंग ने ठगा नहीं। उन्होंने जीएस के लिए कोचिंग नहीं ली थी क्योंकि कॉलेज टाइम में ही बेसिक्स कवर कर लिए थे, बस उसमें वैल्यू एडिशन करने की ज़रूरत थी। उनका कहना है कि कोचिंग एक तय फॉर्मेट पर पढ़ा रही है, उससे पढ़कर आप सिलेबस समझ सकते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं पढ़ा रही जो यूपीएससी द्वारा पूछे गए यूनिक सवालों को कवर कर सके। राजकृष्ण कहते हैं कि अगर आप कोचिंग्स के आंसर की देखेंगे तो सबके मार्क्स से 10 से 15 नंबर का अंतर होता है। ऐसे में आप कैसे सोच सकते हैं कि कोचिंग आपको उस एग्जाम के लिए पढ़ा सकती है जिसकी वो घर बैठकर इंटरनेट के साथ भी आंसर की नहीं बना पा रहे। यूपीएससी एग्जाम पर बात करते हुए राजकृष्ण बताते हैं कि उन्होंने चेहरे पर स्माइल के साथ इंटरव्यू दिया। जब उनसे पूछा गया कि क्या चीज़ उनको गुस्सा दिलाती है तो उन्होंने कहा, सड़क किनारे भीख मांगते बच्चे को देखकर वो परेशान होते हैं और बेघर लोगों को देखकर उनके मन में सवाल उठते हैं। उन्होंने बताया कि यूपीएससी की तैयारी करने की इस लंबी यात्रा को मजेदार और सटीक बनाने के लिए दोस्तों का एक अच्छा ग्रुप आवश्यक है। ips raj krishna ने वीडियोज में यूपीएससी के लिए प्री मेंस और इंटरव्यू स्ट्रैटेजी शेयर की। अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में राजकृष्ण ने बताया कि वो बिहार से हैं। उनका बचपन पटना में बीता। माता पिता टीचिंग लाइन से थे तो घर में शुरू से पढ़ाई का माहौल था। दसवीं देहरादून के डीएवी स्कूल से की और बारहवीं की पढ़ाई बोकारो के डीपीएस कॉलेज से पूरी की। इसके बाद आईआईटी गुवाहाटी के लिए सेलेक्ट हुए, लेकिन 2018 के बाद यूपीएससी की तैयारी के लिए दिल्ली आ गए। राजकृष्ण ने 2021 में अपने चौथे प्रयास में यूपीएससी एग्जाम क्लियर कर लिया था।